ना सीज फायर काम आ रहा है, ना ही दूसरे देशों की पहल का कोई नतीजा दिख रहा है। सूडान में 11 दिनों से संघर्ष जारी है, अफरा तफरी मची है, भूख प्यास से बेहाल लोग जान बचाने के लिए देश छोड़कर भाग रहे हैं और दुनिया के तमाम देश कुछ नहीं कर पा रहे। क्या इस मुश्किल का कोई हल निकलेगा? चर्चा कवर स्टोरी में। संयुक्त राष्ट्र का कहना है कि सीज फायर जारी रखने के लिए वो सूडान की सेना और उनसे लड़ रही पैरामिलिट्री फोर्स के जनरल्स के संपर्क में है। कल रात को राजधानी खार्तूम के उत्तरी इलाके और ओमडुरमैन शहर में फायरिंग की खबर आई। वहीं खार्तूम में वॉर क्राइम के आरोपी कई पूर्व अधिकारियों को जेल से भागने की खबर भी आई। हजारों लोग देश छोड़कर भागने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका एक रास्ता उत्तर की ओर मिस्र को जाता है और दक्षिणी मिस्र के अबू सिम्बल पहुंचने के लिए खार्तूम से सड़क के रास्ते कम से कम दो दिन लगते हैं। बीबीसी संवाददाता टॉम बेटमैन वहीं पर मौजूद हैं।
अब तक हजारों लोग इस क्रॉसिंग को पार करके मिस्र के रेगिस्तानी सीमावर्ती क्षेत्रों में जा चुके हैं। शरण के लिए पहला दरवाजा। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि इसे पार करना होगा। कमाल ग्लासगो में दिल के सर्जन हैं। उनका पूरा परिवार ब्रिटेन का नागरिक है। दो दिन पहले वो खार्तूम से भागे। वो कहते हैं कि ये उनकी जिंदगी का सबसे बुरा सफर था।
The bombing.
बमबारी बहुत तेज और जोरदार थी। लोग जहां भी थे उन्हें वहां से भागना पड़ा। मेरी बेटी रो रही थी।
They are, and, and my daughter was crying.
वो अब काहिरा के लिए निकले हैं और फिर स्कॉटलैंड जाएंगे। वो बहुत राहत महसूस कर रहे हैं, लेकिन पीछे छूट गए लोगों के लिए डरे हुए हैं।
No water for nine days.
नौ दिनों तक पानी नहीं था। क्या आप सोच सकते हैं? हम गलियों में छिप छिप कर उस जगह जाते थे जहां गंदा पानी होता था। उस पानी को घर लाकर खाने पीने और बाकी कामों में इस्तेमाल करते थे।
Drinking or whatever.
ये इस क्षेत्र के सबसे नए शरणार्थी हैं, जिन्हें प्रतिद्वंद्वी जनरलों की खतरनाक लड़ाई में फंसने के बाद एक मुश्किल चुनाव करना पड़ा। जान बचाने के लिए भागना पड़ा। लेकिन वो अपने साथ ज्यादा कुछ नहीं ला पाए। भविष्य पीछे छूट गया, परिवार बिछड़ गए।
Well, these are
सुरक्षा की ओर ये उनके पहले कदम हैं और यहाँ तक पहुंचने के लिए उन्हें रेगिस्तान में 600 मील का सफर तय करना पड़ा। लेकिन कई हजार लोग अब भी रास्ते में हैं जो इस क्रॉसिंग तक नहीं पहुंचे हैं। ये कतार का अगला हिस्सा है।
this is the front of the queue.
कमाल की बेटी इनास ग्रुप के उन लोगों में से एक हैं जो आखिर में पहुंचे।
वो अपने साथ सिर्फ एक दस्तावेज लेकर आई हैं जो घर पहुंचने के लिए ज़रूरी है, लेकिन खार्तूम में इसकी ज़्यादा अहमियत नहीं थी।
हम घर में फंसे हुए थे और जानते थे कि अगली सुबह बम हमारे इलाके में गिरने वाले हैं। हमें निकलना था। मुझे पहले उम्मीद थी कि ब्रिटेन से हमें कोई बचाने आ रहा है और मैं शांत रहने की कोशिश कर रही थी। लेकिन कुछ वक्त बाद आप उम्मीद छोड़ देते हैं। आपको एहसास होता है कि कोई आपको बचा सकता है तो वो सिर्फ खुद आप हैं।
और उनके भाई ग्लासगो पहुंचने की कोशिश में हैं ताकि काम पर लौट सकें। उन्होंने जो देखा उस पर भरोसा नहीं कर पा रहे।
And um,
जब मैं छोटा था तब से ही मेरा परिवार यहीं आता रहा है। सूडान के लोग अच्छे हैं, वो सिर्फ एक दूसरे की मदद करना चाहते हैं।
एक अनिश्चित युद्ध विराम के बीच कई लोग ऐसे ही निकल रहे हैं, एक ऐसी आंधी की तरफ जिससे वो अनजान हैं।
और भागने वालों में अहमद हारून नाम का ये शख्स भी शामिल है, जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में नरसंहार और मानवता के खिलाफ अपराध जैसे आरोपों में वांटेड है। अब तक इस संघर्ष में कम से कम चार सौ उनसठ लोग मारे गए हैं, पर आशंका जताई जा रही है कि मृतकों की वास्तविक संख्या इससे भी ज्यादा हो सकती है। और सूडान में संयुक्त राष्ट्र के विशेष दूत वॉल्कर परथेस ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में पूरे मामले पर यह कहा।
Both leaders have not been able to fully commit to a complete ceasefire or implement one.
दोनों पक्षों के नेता पूरी तरह से सीज फायर लागू करने के लिए तैयार नहीं हुए हैं। इसीलिए दोनों जनरल प्रमुख संस्थानों पर कब्जे को लेकर एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं।
Continue trading accusations and of control.
ये स्पष्ट संकेत है कि दोनों में से कोई गंभीरता से बातचीत के लिए तैयार नहीं है, जिसका मतलब ये है कि वो समझते हैं कि एक दूसरे को सैन्य युद्ध के जरिए हराया जा सकता है। हालांकि ये गलत आकलन है।
कई देशों ने सूडान में दोनों पक्षों के बीच मध्यस्थता करने का प्रस्ताव दिया है। सूडान के उत्तर में है मिस्र। इथियोपिया नील नदी पर है एक, एक डैम बना रहा है वहां पर, जिसे लेकर मिस्र चिंतित है। उसे डर है कि इस डैम के बनने से मिस्र में पानी की आपूर्ति प्रभावित होगी। मिस्र सूडान को अपना सहयोगी मानता है, इसलिए इस डैम के मुद्दे पर वो उसका साथ चाहता है। मिस्र के राष्ट्रपति फतेह अल सीसी पहले से ही सूडान के आरएसएफ के जनरल मोहम्मद हमदान दगालो का समर्थन कर रहे हैं और उनकी मदद के लिए उन्होंने फाइटर जेट्स भी भेजे हैं। इधर सऊदी अरब और यूएई ने साल 2019 से सूडान में अरबों डॉलर का निवेश किया हुआ है। उन्होंने जमीन और कृषि के क्षेत्र में निवेश किया हुआ है। रूस का भी सूडान में हित है। वो यहाँ अफ्रीका का अपना पहला नेवल बेस बनाना चाहता है। पहले वहां की सैन्य सरकार से इसे लेकर सहमति बन गई थी, लेकिन ताज़ा संकट के बाद इस डील के भविष्य को लेकर भी अब सवाल है। आरोप ये भी लगते हैं कि रूस समर्थित वैगनर ग्रुप का भी सूडान में सैन्य और व्यापारिक हित है। इस ग्रुप ने यहां पर मध्यस्थता का ऑफर भी दिया है और अमेरिका और उसके सहयोगी देशों की भी इस पर नजर है, जो चाहते हैं कि सूडान पर रूस का प्रभाव कम हो। और सूडान की सीमा सात अफ्रीकी देशों से जुड़ी हुई है, जिसका मतलब है कि सूडान में अगर कुछ भी हो रहा है तो इसका असर इस पूरे क्षेत्र पर हो सकता है।
और संयुक्त राष्ट्र की रिफ्यूजी एजेंसी ने आशंका जताई है कि हजारों लोग इस संघर्ष की वजह से आने वाले वक्त में देश छोड़कर जाने की कोशिश कर सकते हैं। हजारों विदेशी नागरिक पहले से ही सूडान छोड़ चुके हैं। फ्रांस की सेना द्वारा निकाले गए करीब 250 लोग वापस अपने देश पहुंच गए हैं। जिबूती से रवाना होने से पहले हमने इनमें से कुछ लोगों से बात की।
It feels very relieving. Um, I'm just so glad for this opportunity that not everyone has, and I recognize how privileged we are.
When the fighting started, we were in a swimming pool in a hotel. And that's the reason why we don't have anything with us, because then we got stuck in the hotel and we couldn't get out.
I think the hardest part was to, to keep the children's mood in a good mood. And as long as we didn't show them fear, it would not be reflected on them.
Our heart with our people there, and I hope they find a solution and this will end soon and we return back to our country.
इस बीच राहत सामग्री का इंतजार कर रहे आम सूडानी नागरिकों ने आरोप लगाया है कि पूरे देश में अराजकता के हालात हैं और राहत सामग्री तक को लूट लिया जा रहा है।